त्रेंट्स आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा आपको इसको इस पूरे को अनकॉंपलिकेट करते हैं ठीक है यह मा यानि कि अम्मा के जो पेरेंट्स होते हैं अम्मा की मा नानी अम्मा के पिता नाना अम्मा की अम्मा नानी, अम्मा के डाइड जो होते हैं वो नाना, अम्मा की बहन यानि मौसी, mother sister, okay, mother sister's husband जो है वो होगा मौसा, so, mother, sister, husband. mother, sister, मौसी, मौसी के जो husband होंगे वो होंगे मौसा, mother, sister, will be मौसा, तो इनके जो बच्चे होंगे, वो होंगे मौसेरे भाई, यानि मौसी और मौसा के जो बच्चे होते हैं, वो मेरे मौसेरे भाई या मौसेरी बहन, ठीक है, फिर से एक बार करते हैं, अम्मा, अम्मा के जो father होंगे वो नाना, अम्मा की जो mother होगी वो नानी, okay, grandmothers, तो ये मेरी grandmother, mother, मेरे grandfather, if I am the child over here, then ये मेरी मा, मा, मा के जो पिता जी हैं वो नाना, मा की जो mother है वो नानी, तो मा की जो sister है वो मौसी, sister के जो husband है मौसा, उनके जो बच्चे हैं, मौसेरे भाई, मौसेरी बहन, तो मेरी मौसी के जो बच्चे हैं, वो मेरे मौसेरे भाई, मौसेरी बहन, ठीक है, अब मा के brother, मा के brother याने के मामा, मामा की जो वाइफ है वो मामी इनके जो बच्चे हैं वो मा मेरे भाई और मा मेरी बहन तो एक बार और बताती हूँ मा की जो मदर होगी वो नानी मा की जो फादर होगे वो नाना तो ये grandparents from the mother's side मा की जो sister है वो मौसी मा की जो ब्रदर है वो मामा मौसी के husband मौसा इनके जो बच्चे हैं मौसेरे भाई मौसेरी बहन तो ये मौसी के बच्चे मामा मा के भाई मामा इनकी जो वाइफ है वो मामी मामी की जो बच्चे होंगे म मेरा भाई, म म मेरी बहन तो ये mother side of the family हो गई अब आगे बढ़ते हैं पिता, पिता यानि फादर फादर की जो मदर है वो दादी फादर के जो पिता है वो दादा तो फादर के मदर दादी फादर के फादर दादा ओके फादर की जो sister है वो बुआ फादर के जो ब्रदर है चाचा नौर्थ में कई जगे पे यूपी में ताओ बुलाते हैं ओके ये बड़े भाई को ताओ बुलाते हैं ओके तो फादर की sister बुआ फादर के ब्रदर चाचा यूपी में कुछ जगे पे बड़े चाचा को ताउ बुलाते हैं Is that clear? अब बुसा के जो husband है वो फुफा बुसा के husband फुफा और बुदा के जो बच्चे हैं फुफेरा भाई, फुफेरी बहन Okay अब आगे बढ़ते हैं चाचा या ताउ Okay चाचा की wife जो है वो चाची ताउ की अगर अगर फादर के बड़े ब्रदर है तो उनकी जो वाइफ होगी ये ताउ की ताई ओके तो फादर फादर की सिस्टर बुआ फादर के ब्रदर चाचा यूपी में बहुत सारे जगे पे बड़े चाचा को ताउ बुलाते हैं फिर बुआ के हस्बन फुफा बुआ के जो बच्चे होंगे वो मेरे लिए फुफेरा भाई फुफेरी बहन मतलब मेरी बुआ के बच्चे चाचा चाचा की वाइफ चाची और अगर बड़े चाचा है तो ताउ ताउ की वाइफ ताई अब इनके जो बच्चे हैं चचेरा भाई, चचेरी बहन तो एक बार और कर लेते हैं इसको पिता की मा Father's mother is दादी Father's father is दादा Father's sister is बुआ Father's brother is चाचा In many places ताओ Okay, बुआ's husband is फूफा चाचा's wife is चाची ताओ is, if your father has an elder brother तो ताओ, ताओ की wife टाई Is that okay? अब इनके जो बच्चे हैं चाचा के बच्चे चचेरा भाई, चचेरी बहन So एक बार और कर लेते हैं To make it simple, simple, simple इसलिए परें बार बार बोल रही हूं ताओ की आपके दिवाग में set हो जाएं Okay So mother की mother, nani Mother के father, nana तो ये maternal side ये maternal side के relations हैं और ये paternal side So maternal side पर Mother की mother, nani Mother के father, nana Mother की sister, mousi Sister के husband, mousa इनके जो बच्चे हैं मौसेरा भाई, मौसेरी बहन Okay So with that we finish The maternal side Maa के side की family अब जलते हैं Father की side याने के paternal side तो पिता की जो mother है वो दादी पिता की जो father है वो दादा तो आपने notice किया पिता की side से Grandmother is दादी दादा Mother के side से Grandmother is nani And grandfather is nana Okay Father की जो sister है बुवा Father के जो brother है चाचा या ताउ बुवा के husband फुफा और इनके बच्चे फुफेरा भाई फुफेरी बहन अब चाचा चाचा की wife चाची बड़े चाचा है तो ताउ उनकी wife ताई अब इनके जो बच्चे हैं चाचेरा भाई चाचेरी बहन उनकेरा भाई स्थाचेरा लेफड़े